नमस्कार, मैं हूं Dr Surabhi Solanki और आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं कि क्या प्रेगनेंसी के दौरान हस्बैंड को ब्रेस्ट फीडिंग कराना आगे चल के baby के लिए ठीक रहता है कि नहीं, या इससे कोई नुकसान होता है। जी हाँ, ये उन कई सवालों में से एक है जो कि प्रेग्नेंट महिलाएं जानना चाहती हैं लेकिन शर्म की वजह से किसी से पूछ नहीं पाती हैं। तो आज इस वीडियो के द्वारा आपको ये जानकारी मैं देने वाली हूँ। देखिए, सबसे पहले जैसे कई लोग पूछते भी हैं कि क्या प्रेगनेंसी के दौरान सेक्स करना ठीक है कि नहीं, तो इसका जवाब मैं अपने प्रीवियस वीडियोस में दे चुकी हूँ कि जी हाँ, प्रेगनेंसी के दौरान आप सेक्स बिल्कुल कर सकते हैं, अच्छा होता है, पूरे नौ महीने में कर सकते हैं। अगर आपकी प्रेगनेंसी नॉर्मल है, आपको कोई ब्लीडिंग नहीं हो रही है, आपको नीचे कोई क्रैम्पिंग नहीं हो रही है अपने यूट्रस के एरिया में, तो बिल्कुल एक नॉर्मल प्रेगनेंसी में सेक्स कर सकते हैं, उसमें कोई भी बुराई नहीं है। चाहे वो शुरुआती प्रेगनेंसी हो चाहे वो बाद की स्टेजेस हों, बिल्कुल आप सेक्स कर सकते हैं। अब इसमें आज मेरे जो व्हाट्सएप पे कंसल्टेशन मैं पेशेंट्स को देती हूँ, उसमें से एक महिला ने, प्रेग्नेंट महिला जो कि आठ एट मंथ्स प्रेग्नेंट थी, उन्होंने ये पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछा कि मैम क्या हस्बैंड को ब्रेस्ट सक करा सकते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, इससे आगे चल के कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, baby के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी या कोई नुकसान तो नहीं होगा। तो ये सवाल मुझे लगा कि इस पे वीडियो ज़रूर बनाना चाहिए क्योंकि उन्होंने तो पूछा लेकिन कई लोग पूछ नहीं पाते हैं। तो जी हाँ, ब्रेस्ट फीड आप हस्बैंड को करा सकते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, इससे कोई भी नुकसान नहीं होता है। इनफैक्ट ये अच्छा ही रहता है, ये आपके ब्रेस्ट्स को प्रिपेयर करता है आगे चल के, ताकि बच्चा इजीली लैच ऑन कर सके और बच्चा इजीली आपके ब्रेस्ट्स में से सक कर सके मिल्क को, और ये आपके निपल्स को इनड्रॉन होने से भी प्रोटेक्ट करता है, तो आपकी निपल्स की एक शेप नॉर्मल बनी रहने में भी हेल्प करता है। और आपस में आपके हस्बैंड वाइफ की जो बॉन्डिंग होती है वो तो और अच्छी होती ही है। तो इसमें कोई भी चिंता की बात नहीं है और इसमें कुछ भी मनाही नहीं है। आप बिल्कुल हस्बैंड को ब्रेस्ट सक करवा सकते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, इससे आगे चल के आपके baby को फ़ायदा ही होगा, नुकसान तो कुछ भी नहीं होगा। इसके अलावा क्या होता है, जब आप डिलीवरी होती है आपके baby की, उसके बाद करीब पाँच दिन तक जो पहला मिल्क निकलता है आपके ब्रेस्ट्स में से, वो गाढ़ी पीले रंग का जो मिल्क होता है उसको कोलोस्ट्रम बोलते हैं। वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है बच्चे के लिए सक करने के लिए, क्योंकि उसमें उसको लेने से बच्चे की इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा बढ़ती है, क्योंकि उसमें जो तत्व होते हैं वो नॉर्मल मिल्क में नहीं होते हैं। तो ये जो पहला गाढ़ा कोलोस्ट्रम जिसको कहते हैं वो बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो पहले से अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके हस्बैंड सक करते हैं ब्रेस्ट्स को, तो इससे कुछ नुकसान नहीं होता है। इसके आपके ब्रेस्ट्स के और ब्रेस्ट के निपल्स के नॉर्मल शेप बना रहता है और वो आगे चल के आपके baby को ब्रेस्ट सक करने में और ईजी रहता है।
तो इसलिए इसमें कोई भी प्रॉब्लम की बात नहीं है, कोई भी गलत बात नहीं है, बिल्कुल आप ऐसा कर सकते हैं और इससे कोई भी नुकसान नहीं होता है। दो डाउट्स मैं आपके और क्लियर करना चाहती हूँ इसी वीडियो में कि एक तो पूछते हैं कि अगर हम शुरुआती प्रेगनेंसी में सेक्स करते हैं तो क्या मिसकैरेज का रिस्क बढ़ जाता है या उससे मिसकैरेज तो नहीं हो जाएगा? अगर हम प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो हमें इम्प्लांटेशन के बाद सेक्स बंद कर देना चाहिए, इस टाइप का कई लोग के मन में डाउट है। तो मैं बताना चाहती हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि ऐसा कुछ भी नहीं है, सेक्स आप रेगुलरली कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी मिसकैरेज की हिस्ट्री नहीं है, आप एक नॉर्मल कपल हैं, सब कुछ नॉर्मल है, नॉर्मल आपकी प्रेगनेंसी है या आप प्लान भी कर रहे हैं प्रेगनेंसी के लिए, तो आपको कोई इस चीज़ का ज़्यादा एक्स्ट्रा कॉशियस रहने की ज़रूरत नहीं है कि हम सेक्स करना बंद कर दें कि शायद अब प्रेगनेंसी हो गई होगी, ओव्यूलेशन हो गया है, अब हम सेक्स करना बंद कर दें, ऐसा कुछ भी नहीं है। और आप नॉर्मल सेक्स कर सकते हैं उस दौरान भी। तो सेक्स से आपके मिसकैरेज का कोई लेना देना नहीं होता है नॉर्मली। और जो आपका बच्चा होता है वो आपके यूट्रस में एक तो स्ट्रॉन्ग मसल्स होती हैं आपकी यूट्रस की, उसके अंदर बिल्कुल प्रोटेक्टेड रहता है। दूसरा जो आपका बच्चा होता है वो एमनियोटिक फ्लूइड के अंदर होता है, जो कि उसके लिए एक कुशन का काम करता है और उसको झटकों से बचाता है। तो ऐसा नहीं है कि सेक्स के जो जर्क्स होते हैं उससे आपके बच्चे बच्चे को फील करता है या उसको कुछ प्रॉब्लम होती है उससे, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हाँ, अगर आपके थोड़ी बहुत ब्लीडिंग हो रही है प्रेगनेंसी में या मिसकैरेज की हिस्ट्री रही है तो आप थोड़ा अवॉइड करेंगे तो ठीक रहेगा। दूसरी चीज़ ये कि जब आपके लेटर स्टेजेस ऑफ प्रेगनेंसी है, आठ नौ महीने की प्रेगनेंसी है, उस टाइम पे सेक्स करने से कोई नुकसान तो नहीं होगा। नुकसान तो नहीं होता है। इनफैक्ट कुछ डॉक्टर्स तो इस मत के होते हैं कि उस टाइम पे सेक्स करने से आपके नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस और अच्छे हो जाते हैं, क्योंकि जो सीमेन होता है उसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो कि लेबर पेन्स को प्रमोट करते हैं, टाइमली लेबर पेन्स को इनिशिएट करने में हेल्प करते हैं। इसलिए कई डॉक्टर्स अपने पेशेंट से कहते हैं कि लास्ट जो आपके मंथ्स हैं प्रेगनेंसी के, उसमें सेक्स बिल्कुल बंद करने की ज़रूरत नहीं है, आप सेक्स कंटिन्यू कर सकते हैं और इससे आपके नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस भी बेटर होते हैं, प्लस आपका लेबर टाइम से स्टार्ट होता है, तो इसलिए कई बेनिफिट्स भी बताए जाते हैं इसके। आ, तो बिल्कुल प्रेगनेंसी के दौरान सेक्स करना कुछ गलत नहीं है, ना ही कुछ नुकसानदायक है। इससे हस्बैंड वाइफ की बॉन्डिंग अच्छी बनी रहती है और बेबी के लिए भी ये कोई भी नुकसानदायक चीज़ नहीं होती है। प्लस आप ब्रेस्ट सक करा सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आगे चल के बेबी के लिए बेनिफिशियल ही होता है, कोई नुकसानदायक ये नहीं होता है। तो होपफुली आज का वीडियो आपको कुछ यूज़फुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे आने वाले प्रेगनेंसी से रिलेटेड यूज़फुल वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको इसी तरह मिलते रहें और आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।